हाई वरिवन वेलकम बैक तुनी वीडियो तो फ्रैंस आप लोग 30 जुलाई से इंतेजार कर रहे हैं कि यह फर्स्ट और कर सीट लोट्मेंट कब आएगा और यह टेकनिकल इसू का क्या कारण है और टेकनिकल इसू से क्या क्या नुखसान होने वाला है स्टुडेंट को और कह सब्सक्राइब करने की जड़ूरत है तो देखें सबसे पहले जो आप टैंसल ले रहे हैं कि सीटलोट में आएगा तो डॉक्पेरिपेशन का टायम मिलेगा तो बात करते हैं कब तक आने की संभाबना है तो देखें पर बिस्टिस रिबोड के पास कौल लगा थे तो हाँ चला है कि आज राद तक आने की संभाबना है आप लोग एफसाइट चेक करते रहेगा तो फ्रेंस आसा है कि आज राद तक आजए तो फ्रेंस आप लोग चेक करते रहेगा उसके बात करते हैं बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे टेक्निकल इसू का क्या नुक्सान स्टूडेंट के लिए बस एक शी नुखसान है सेसन थोड़ा डिले हो जाएगा अगर फर्स्ट राउन सकेंड राउन टाइम से हो जाता बारा तरीक तक हो जाता तो पंद्रा के बाद आप लोगा क्लास सुरू हो जाता और इंडक्शन प्रोग्राम सुरू हो जाता सकेंड राउन में भी टेक्निकल इसू हो जाए तो फ्रेंस ऐसा मत किजेगा यह बोड का इसू है आपका कोई इसू नहीं है आपको जैसा टाइम मिल रहा था वह सटाइम मिलेगा बस थोड़ा सा सेशन डिले हो जाएगा पर जैसा प्रोसेस था वह आज या अफिर यह बाएक बार टेक्निकल इसू खत्म हो जाएगा तो फिर जैसा प्रोसेस चल रहा था वैसा यह प्रोसेस चलेगा जैसा तीन दिन भेरिविशन टाइम मिलने वाला था वैसा ही मिलेगा तो आप लोग थोड़ा सा सब्र रखिए और जो सकेंड राउन में जरूर जाएगा जो सकेंड राउन में जाना चाहते थे सकेंड राउन जरूर जाएगा और फ्रेंस आप लोगा कलासेस 22-25 तक सुरू होने की समभाबना है तो फ्रेंस आसा है कि आज रह तक सीट लोट में आने की समभाबना है